मिट्टी के हांडी में मूंग दाल बनाएँ आसान तरीके से गैस चूल्हा पर। तो आइए देखिए मैं किस तरीके से इस दाल को बनाकर तैयार की हूँ। इसे बनाने के लिए मैं ली हूँ एक कटोरी मूंग दाल और इसे अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर ली हूँ और उसी कटोरी से तीन कटोरी में पानी ली हूँ। एक कटोरी मूंग दाल के लिए तीन कटोरी में पानी डाली हूँ। ढककर पानी को गर्म कर ली हूँ। गर्म होने के बाद मैं इसमें दाल डाल दी हूँ और ढककर इसे दो उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पर पका ली हूँ। मूंग दाल जल्दी पक जाता है, देख सकते हैं। तो दो उबाल आने के बाद ये पक गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे हल्दी और नमक। तो नमक मैं इसमें अभी थोड़ा डाल रही हूँ, हल्दी भी थोड़ा ही डाल रही हूँ, क्योंकि नमक हल्दी हम बाद में भी थोड़ा सा इसमें डालेंगे। तो यहाँ पर हल्दी में डाल दी। अब इसे एक बार मिला दी हूँ और इस, इसे ढककर लो फ्लेम पर पकने के लिए इस तरीके से रख दी हूँ। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, हरी मिर्च, गाजर, धनिया पत्ता, आम और अदरक। खट्टा, खटाई में आप कुछ भी ले सकते हैं, इमली, टमाटर कुछ भी ले सकते हैं। मेरे पास अभी कच्चा आम है तो मैं आम डालूँगी। तो इन सबको मैं काट ली हूँ, कद्दूकस कर ली हूँ, गाजर, धनिया पत्ता काट ली हूँ, अदरक कद्दूकस की हूँ, हरी मिर्च काट ली हूँ, आम को छील ली हूँ और लहसुन को छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ इस तरीके से। तो चलिए अब हम इसे बना लेते हैं। तो दाल यहाँ पर लो फ्लेम पर पक रहा है। अब हम एक पैन को गर्म कर लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं दो चम्मच सरसों का तेल। आप चाहो तो घी भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच जीरा डाल दी हूँ। जीरा जब गर्म हो गया है तो मैं इसमें सूखी लाल मिर्च और कसूरी मेथी डाली हूँ और ये सब गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल दी हूँ लहसुन और उसके बाद एक दो मिनट मिलाकर इसे पका ली हूँ। अब आम को छोड़कर इसमें गाजर, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, अदरक सब डाल दीजिए और इसे मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से मिलाते हुए पका लीजिए दो से तीन मिनट तक। फिर आप इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल दीजिए। हल्दी और नमक हम दाल में पहले भी डाल चुके हैं, इसलिए यहाँ पर थोड़ा ही नमक और हल्दी डाल रहे हैं, ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालना है बस कलर के लिए। और फिर इसमें डाल दीजिए गरम मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला देने से दाल का स्वाद और भी अच्छा लगता है खाने में। और इसे मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इस तरीके से दो तीन मिनट तक पका लीजिए।
तो ये पक चुका है, अब हम गैस को बंद कर दिए हैं। यहाँ पर दाल भी पक चुका है, देख सकते हैं। तो आप जितना पकाना चाहें दाल को पका लीजिए अपने अनुसार से। फिर आप इसमें गाजर डाल दीजिए इस तरीके से। तो इसमें अदरक, लहसुन सब दिया हुआ, हरी मिर्च भी है, धनिया पत्ता भी है तो बहुत स्वादिष्ट लगता है ये दाल खाने में। एक बार बनाकर ज़रूर खाएँ। आप चाहो तो प्रेशर कुकर में भी इस दाल को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से मिलाते हुए एक दो उबाल आने तक इसे पका लीजिए, जिससे कि अच्छी तरह से गाजर वाला मसाला इसमें मिल जाए। फिर आप इसमें खटाई डालिए। खटाई में आप कुछ भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कच्चा आम और इसे मिलाते हुए एक से दो मिनट पका लीजिए। ज़्यादा देर आम रहेगा तो दाल खट्टा हो जाएगा, इसलिए हम आम को यहाँ पर निकाल दिए हैं। अगर आप टमाटर देंगे तो आप गाजर के साथ ही फ्राई कर लीजिएगा टमाटर को। तो दाल रेडी है, एक बार ज़रूर बनाएँ।